Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं stocks for 11th July 2023। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो टेलीग्राम लिंक ज्वाइन कर लें and for any kind of queries you can directly contact me. ठीक है, ओके, बात कर लेते हैं HDFC bank की। तो HDFC bank कहाँ पर है अगर देखा जाए, देखो यहाँ तक, ठीक है, आज ओपन हुआ उसी के अराउंड, एंड उसके बाद क्या हुआ, इसने हमारे अपर लेवल को ब्रेक किया। हमारे लिए क्या था, अपर लेवल ब्रेक करेगा तो हम उसका लो एसएल लेके चलेंगे, और उसके बाद इसने हमारा फर्स्ट टारगेट हिट किया एंड फर्स्ट टारगेट हिट यहाँ पे हमें एग्जिट होना होता है, है ना। फर्स्ट टारगेट हिट किया, हम यहाँ निकले। फिर क्या था कि अगर फिर यहाँ थोड़ी देर सर्वाइव करके अगर कोई कैंडल ऊपर की साइड जाती तो फिर हम फिर री एंट्री बनती है हमारी, है ना। बट यहाँ पर नेगेटिव कैंडल बन गई। और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ देखो, यहाँ इस ये जो सॉलिड कैंडल है इसने इसका ब्रेकडाउन दिया। तो ब्रेकडाउन देने के बाद I hope जो वीडियो देखते हैं उनको पता होगा कि नेक्स्ट लेवल क्या होगा। नेक्स्ट लेवल यहाँ तक तो एटलीस्ट आएगा, तो वो वहाँ तक गया, है ना। फिर आ, उसका भी ब्रेकडाउन दिया तो आपका एसएल, ठीक है, और यहाँ तक ये आया 1650 तक, उसके बाद फिर ऊपर चला गया, ठीक है। फिर ये पूरे दिन भर यही मूवमेंट ऊपर नीचे होता रहा, ठीक है। बट हाँ, फर्स्ट कैंडल में जिसने एंट्री ली होगी I hope उसने फर्स्ट टारगेट बुक किया होगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट डे के लिए क्या है। अभी इसने उसी लेवल के अराउंड क्लोजिंग दी है 1657, है ना, यानी 58 पे क्लोजिंग है, तो 57 जो नीचे का है, यहाँ देखो, यहाँ इसने उससे पहले टेंथ से पहले भी एक बार सपोर्ट लिया था, एक बार पहले भी सपोर्ट लिया था, तो इम्पोर्टेंट है, इसको ब्रेक डाउन कर रहा है, ऊपर जा रहा है एंड आज होल्ड किया है ना। कल भी हमें सेम वर्क करना है, यानी अगर 1665 के ऊपर जाता है तो यहीं एंट्री हम लेंगे for this target, once again इसी टारगेट के लिए। बट कल आप कोशिश करना कि 75 की जगह 74 पे आप एग्जिट मार लो, ठीक है। तोड़ने के चांसेस भी रहेंगे कि ऊपर इससे ऊपर निकल जाए, बट जब ऊपर निकल जाएगा तब हम री एंट्री ले लेंगे। अभी क्या है, आपको जो मार्केट का सिनेरियो है, अपने फर्स्ट टारगेट को बुक करो। फर्स्ट टारगेट के बाद अगर कोई कंसोलिडेशन होता है और उसके बाद ब्रेकआउट देता है, फिर एंट्री कर लो, ब्रेकआउट पे ले लेना, है ना, और विद स्मॉल एसएल जो भी आपका बनेगा, है ना। तो अगर हम बात करें 1664 के बाद क्या हुआ, ये 16, अच्छा 1664 के ऊपर हम बाय करेंगे for the target of 1675 and then 1688, ठीक है। अब लेवल अगर नीचे की साइड बात करें तो अगर ये 57 को कल फिर तोड़ता है, है ना, और अगर आप सेफर साइड चलना चाहो तो इस लेवल को, ये जो लो है, ठीक है, इस तक और वेट कर सकते हो, that is around 55 के अराउंड होगा, है ना। वो अगर ब्रेक होता है तो फिर आपको 1645 का लेवल फर्स्ट दिखेगा एंड then 1633 का लेवल हमें सेकंड दिखेगा, ठीक है।
एसएल की अगर हम बात करें तो 16 अगर सेलिंग साइड की बात करूँ, ज़्यादा बड़ा एसएल नहीं लेना हमें, अगर छोटे से एसएल ही लेना, यानी अगर 57 के नीचे आप बेच रहे हो तो 60 पे आप निकल जाओगे, ठीक है, 1660 पे आप निकल जाओगे अगर वापस मार्केट रिवर्स होता है। और फर्स्ट कैंडल तोड़ने लगे तो अभी आप एंट्री कर सकते हो विद दिस एसएल, ठीक है। छोटे एसएल हैं, जो इस रिस्क को ले सकता है वही है ना। कोई सोचे कि नहीं यार नीचे ही जाएगा, वो मत सोचना। आपको ये सोचना है कि हाँ मैं ये तीन पॉइंट की रिस्क ले रहा हूँ, मार्केट में अगर मैं पैसा दे डाल रहा हूँ अगर Share Market में, तो उसमें से मेरा ये पैसा जा सकता है, है ना। ये थिंकिंग मत रखो कि हाँ यार ये बन सकता है। ये जो ये सिखा देते हैं ना यूट्यूब पे कि हाँ यार ये बन सकता है, तो फिर हम बस ये बन सकता है ये याद रखते हैं कि प्रॉफिट इतना हो सकता है, हमारा लॉस कितना हो सकता है हमें वो याद रखना है और वही मिनिमाइज़ करना है, है ना। मिनिमम लॉस जो हो सकता है कि हाँ तीन चार पॉइंट का लॉस हो सकता है, वो याद है, वो हो जाएगा, हम खुशी खुशी निकलें। ये नहीं कि यार मेरा एसएल ले लिया। अगर आप ये सोचने लग जाओ कि मेरा एसएल ले लिया या आप नेगेटिविटी अपने अंदर लाओगे तो आप ट्रेड नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो छोटे एसएल हों, ये पहले प्लानिंग हो जाए हमारी, छोटे एसएल हम दे दें कोई दिक्कत नहीं, और बड़े टारगेट ले लें, ठीक है, सिंपल सी चीज़। तो अगर आप मेंटली प्रिपेयर हैं कि हाँ यार तीन पॉइंट का एसएल दे सकते हैं, तो फिर आप इसमें एंट्री ले सकते हो, फर्स्ट कैंडल हो या लास्ट कैंडल हो, ठीक है। बट हाँ तीन पॉइंट का एसएल का फिक्स कर लिया तो तीन पॉइंट पे निकलना ही है। और फिर मान लो ये एसएल ले लिया सिक्सटी और उसके बाद नीचे आके फिर कंसोलिडेशन करने लगे, फिर एंट्री कर लेना, फिर तीन पॉइंट का एसएल, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए कि हाँ मेरा एसएल लेके फिर चला गया, मेरा एसएल लेके भी उसी रेंज से, यानी सिक्सटीन फिफ्टी सेवन के नीचे हम जब बेयरिश हुए तो जब दोबारा आएगा तब भी हम बेयरिश होंगे। सिमिलर वे में अगर सिक्सटीन सिक्सटी फोर फाइव के ऊपर हम बुलिश हुए तो मान लो यहाँ एंट्री ली, नीचे आ गया, फिर ऊपर चला गया, तो दोबारा इसके ज़्यादा इसके हाई पे आप बुलिश हो जाना, इसके हाई थोड़ा फिर आप बुलिश हो गए, फिर छोटा सा एसएल दे दी। दो बार अगर तीन तीन पॉइंट का एसएल ले गया कोई दिक्कत नहीं है। तब एक टारगेट अगर आपने दस बारह पॉइंट का बनाया है वो दे देगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, है ना, आप प्रॉफिट में ही होंगे। जनरली ये होता है कि हाँ आपके सिक्सटी परसेंट सही होते हैं और फोर्टी परसेंट गलत भी हो जाते हैं कई बार, है ना। तो फोर्टी परसेंट जब गलत हो तो हम तीन पॉइंट पे निकल जाएं और बारह पॉइंट यानी वन रेशो थ्री का अगर आपका रेशो है तो कोई दिक्कत नहीं होती है ना। ओके, एस एल अगर हम बात करें, सेलिंग साइड हमारा सिक्सटीन सिक्सटी रहेगा और अगर बाइंग साइड की बात करूं तो बाइंग साइड भी आपका सिक्सटीन सिक्सटी ही रहेगा इस केस में, ठीक है। सो एस एल हमारे फिक्स है, hard S L, soft S L, I hope सबको पता है। अगर ऊपर जा रही है कैंडल तो कैंडल का लो, नीचे आ रही है कैंडल तो कैंडल का हाई, ठीक है, पंद्रह मिनट की कैंडल है ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एक्सिस बैंक की। एक्सिस बैंक ने क्या किया, देखो एक्सिस बैंक दस, ये कल यहाँ क्लोज हुआ था, वहीं ओपन हुआ, ठीक है, वहीं ओपन हुआ, उसके बाद ऊपर जाने लगा, लेवल से टकराया एंड उसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पर इसने इससे रिजेक्शन फेस किया, ठीक है, और यहाँ पर रेजिस्टेंस फेस किया, फिर नीचे आ गया। इवन इस लो को तोड़ा तो शायद आप लोगों को पता होगा जो वीडियो कंटिन्यूसली देखते हैं कि हाँ यार इस रेंज को तोड़ा तो दोबारा वापस नीचे वाले लेवल को टेस्ट करेगा, तो नीचे वाले लेवल को टेस्ट किया। अच्छा अगर नहीं करता तो क्या होता, तो भाई जिस कैंडल ने तोड़ा है उस कैंडल के हाई पे हमें निकल जाना है, है ना। इसका 75 के नीचे, 75 के नीचे आ रहा था, 77 होगा, है ना, 80 ये लेवल है तो ये 77 होगा, ठीक है, दो पॉइंट का एसएल दे देंगे खुशी खुशी। अगर आप तैयार हैं कि हाँ यार ये दो पॉइंट का एसएल मैं खुशी खुशी दे दूंगा, है ना, उसमें ये नहीं काउंट करना कि मेरा 1300 का लॉस हो गया, मेरा 1500 का हो गया। जो क्वांटिटी है वो आपको पहले डिसाइड करनी है कि क्वांटिटी मुझे कितनी लेनी। बट हाँ एसएल जब डिसाइड हो गया उसके साथ आप अपना देख लें कि क्वांटिटी इतनी लूँगा तो मेरे माइंड सेट पे इम्पेक्ट नहीं पड़ेगा, उतनी ही क्वांटिटी। हम ये सोच के क्वांटिटी लेते हैं कि हाँ यार ये अगर 10 पॉइंट दे देगा तो हमारा 20,000 का प्रॉफिट हो जाएगा। ये इस आदत को छोड़ना पड़ेगा। हमें क्या सोच के एंट्री लेनी है कि यार ये हमारे अपोजिट डायरेक्शन में, यानी हम जो सोच रहे हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में चलने लगा तो ये दो पॉइंट हमारे लेके जाएगा, तो क्वांटिटी अगर मेरी 10,000 है तो 20,000 लेके जाएगा। तो ये क्या मैं खुशी खुशी लेने को तैयार हूँ, तो आप एंट्री लो। अब किसी के लिए वो 20,000 हो सकती है क्वांटिटी, किसी के लिए 200 हो सकती है, किसी के लिए 2 हो सकती है, तो जिसके लिए जो फिजिबल है वो उतनी ही क्वांटिटी लें, ठीक है। उस वे में बस आपको मैनेज करना है, बाकी चीज़ें ईजी हैं, है ना। ओके, तो जैसे ये तोड़ा तो हमें क्लियर था कि यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आया, उसके बाद यहाँ थोड़ी देर फंस गया। अब ये फंसना हमारे लिए काफ़ी अच्छा होता है नेक्स्ट डे के लिए, है ना, क्योंकि इसने चार कैंडल यहाँ पर सर्वाइव किया। तो अब क्या है, सिक्स नाइन सिक्सटी सिक्स के ऊपर, nine sixty six point five इसके ऊपर जाता है तो nine seventy four first target रहेगा। जो सेफर साइड चलना चाहे वो नाइन सेवेंटी टू पे भी बुक कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ये इसको इसकी क्लोजिंग तक आना चाहिए, बट हाँ हो सकता है ये इसके इस रेंज तक ही आए, है ना। बट हाँ नाइन सेवेंटी फोर हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा और नाइन एट्टी फोर हमारा सेकंड टारगेट रहेगा, ठीक है। नाइन सिक्सटी का लेवल अगर ब्रेक होता है तो nine fifty four and nine forty five ये दो टारगेट हमारे डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहेंगे। अच्छा, अब एस एल की बात कर लें, एस एल क्या होगा, तो नाइन सिक्सटी थ्री का एस एल आपका बाइंग के लिए रहेगा, बाइंग एस एल रहेगा, ठीक है। और नाइन सिक्सटी फोर का एस एल आपका सेलिंग के लिए रहेगा, ठीक है। तो ये आपके एस एल बनेंगे in Axis bank, that are hard S L.
हार्ड एसएल। और सॉफ्ट एसएल क्या होंगे? सॉफ्ट एसएल आई होप सबको पता है, अगर यहाँ कैंडल ओपन हुई, ऊपर गई तो इसका लो और नीचे आई तो इसका हाई, ठीक है। अच्छा, ऊपर अगर कैंडल ओपन हुई और इसको रिटेस्ट कर रही है तो क्या मैं एंट्री ले सकता हूँ? बिल्कुल आप ले सकते हैं विद दिस एसएल, ये वाले एसएल जो हार्ड एसएल गिवन है उसके साथ मैं यहाँ पर बाउंस के लिए एंट्री ले सकता हूँ, बट ये एसएल मेरे फिक्स होने चाहिए। तीन पॉइंट का एसएल है, तीन पॉइंट पे मैं निकल जाऊँगा। फिर मैं ये नहीं सोचूंगा कि हाँ यार वापस आ जाएगा, ये आ जाएगा, वो आ जाएगा, वो सब नहीं सोचना, वो सब बाद में होगा, है ना। आएगा नहीं आएगा वो बाद की बात है। वापस ऊपर आया फिर तीन पॉइंट का एसएल दे के मैं फिर एंट्री कर सकता हूँ, बट हाँ तीन से मैं तीस पॉइंट पे नहीं चला जाऊँ, ये इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। तो इतना मैनेजमेंट आपको करना होगा, ठीक है। इतना अगर आप डिसिप्लिन फॉलो करेंगे तो ही ये एंट्री लीजिएगा, अदरवाइज नहीं ले सकते, है ना। और बाकी आप अपना रिस्क रिवॉर्ड एंड अपनी स्टडी कर लीजिएगा, ठीक है। तो उस हिसाब से आप मैनेज कर सकते हैं, उस हिसाब से आप डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या करना है ना। So I hope Axis bank में क्लियर है level and stop loss. Next बात कर लेते हैं, so that is Reliance. Reliance ने तो आज चार परसेंट, सवा चार परसेंट का मूवमेंट दिया है, काफ़ी अच्छा मूवमेंट है। यहाँ टू सिक्स सिक्स जीरो ये रेजिस्टेंस था, डायरेक्ट गैप अप ओपन हुआ एंड uh, हमारे फर्स्ट टारगेट को टेस्ट किया और ऊपर कंटिन्यूसली चलता गया, ठीक है। और कंटिन्यूसली चलता गया सत्ताईस से लेके सत्ताईस तिरपन। ये इंपॉर्टेंट लेवल क्यों है? क्योंकि पहले यहाँ पर आके अटका था, ठीक है। यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी आई थी और अगर ये लेवल क्रॉस हो जाता है तो आपको नए नए टारगेट जो दिखेंगे, यानी two seven five four five three exactly five three के बाद आपको two seven seven six and two eight zero zero, two eight zero zero दिखे, आप शॉर्ट टर्म व्यू वाले हैं या आप इंट्राडे वाले हैं, अगर ये लेवल दिखेगा तो निकल जाना है, है ना, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा फंस सकता है रिलायंस। हो सकता है पैंतीस सौ चला जाए, छत्तीस सौ चला जाए, उससे कोई लेना देना नहीं। इंट्राडे के लिए ये ये दो लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी अच्छा आप राइड कर लोगे, ठीक है। उसके बाद फिर कहाँ वापस आता है नहीं आता या ऊपर जाता है तो लेवल के हिसाब से हम फिर एंट्री करेंगे, है ना। तो two seven seven six and two eight zero zero ये दो टारगेट अपवर्ड डायरेक्शन में रहेंगे। अच्छा, एस एल की बात करूँ तो एस एल आप इसमें टू थ्री फोर ज़ीरो का ले सकते हैं, two three sorry two seven four zero, ठीक है, टू सेवन फोर ज़ीरो। और अगर हम आ, सेलिंग की बात करें तो टू सेवन टू सेवन के नीचे हम सेल कर सकते हैं, ठीक है। ये देखो, ये छोटा सा एम पैटर्न टाइप दिखेगा, तो अगर ये ब्रेकआउट ब्रेकडाउन देता है तो एक छोटे सी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है। कहाँ तक? सत्ताईस सौ और छब्बीस सौ अस्सी, ठीक है, ये दो लेवल तक आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। अच्छा, इसमें एस एल क्या लेके चलना है, तो इसका एस एल भी फोर जीरो ही रहेगा, टू सेवन फोर जीरो, ठीक है, जो इन कैंडल्स का हाई।
तो इस वे में आप रिलायंस को प्लान कर सकते हैं। यह हार्ड एसएल रहेगा, सॉफ्ट एसएल आई होप सबको क्लियर होगा। अगर यहाँ पर आपको मौका मिल जाए, जैसे इस रेंज पे खुला और ऊपर जाने लगे, बहुत छोटा एसएल होगा, है ना। ट्राई करना, पेपर ट्रेडिंग ज़रूर करना, है ना। यहाँ नीचे खुल जाए और ये डायरेक्ट नीचे आने लगे तो बहुत छोटे एसएल होगा, ट्राई करा करो, है ना। इसमें क्या करना है सर, ये तो एकदम भग जाता है, नहीं इस टाइप से नहीं करते, है ना। इसमें एस एल ऑर्डर लगाते हैं, एस एल ऑर्डर लगाते हैं कि रिलायंस मान लो हमारा टू सेवन थ्री एट पे चल रहा है, ठीक है। अब टू सेवन थ्री एट पे चल रहा है या यहाँ नीचे चल रहा है, अब आपको इसके नीचे सेल करना है, तो आप क्या करेंगे, एस एल ऑर्डर लगाएंगे सेलिंग के लिए कि टू सेवन टू सिक्स पर मैं ट्रिगर हो जाए और टू सेवन टू फाइव पे मैं भेज दूँ, ठीक है। इस टाइप से एस एल ऑर्डर लगाएंगे। तो ये एस एल ऑर्डर कब हिट होगा, जब ये ये ट्रिगर होगा, यानी ये वैल्यूज़ आएंगी तभी ये ट्रिगर होगा। और जैसे ये ट्रिगर हो, ये हिट हो, वहीं आपको इस कैंडल का जो भी कैंडल ब्रेकआउट कर रही है उसके हाई का एसएल लगा देना है निकलने के लिए, ठीक है। इस टाइप से प्लान करना होता है। ऐसे नहीं कि कैंडल तोड़ रही है अब मैं मैं कब घुसूँगा, मेरे को समझ में नहीं आ रहा, इस टाइप से नहीं है ना। आपको क्या करना है, कैंडल जब तोड़ने से पहले आपको ऑर्डर लगाना होगा, ट्रिगर ऑर्डर लगाना होगा या एस एल ऑर्डर के नाम से होगा, एस एल ऑर्डर लगाना होगा, उसमें ट्रिगर प्राइस लगानी होगी और बाइंग प्राइस लगानी होगी, ठीक है। तो इसमें मैं आपको प्लान करना होगा। ओके, सो अगर रिलायंस नीचे आएगा तो सत्ताईस सौ और छब्बीस सौ अस्सी, छब्बीस सौ साठ पर अगर आपको दिखेगा नीचे, तो यहाँ पर एक छोटे से रिस्क के साथ हम बाय कर सकते हैं, ठीक है। किस टारगेट के लिए, ये हमें सत्ताईस सौ बीस तक के टारगेट के लिए, यानी फर्स्ट सत्ताईस सौ फिर सत्ताईस सौ बीस, तो ये दो टारगेट के लिए हम बाय कर सकते हो। अगर छब्बीस सौ अस्सी पे, छब्बीस सौ साठ पे दिखता है ना, छब्बीस सौ साठ, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, so that is S B I N. S B I N ने क्या किया, S B I N gap up open हुआ, जो लेवल गिवन थे वहीं रिटेस्ट किया और ऊपर आ गया, ठीक है। ऊपर आ गया तो आपको क्या करना है, देखो हमारा एस एल शायद मैंने दिया था फाइव नाइन्टी वन, तो फाइव नाइन्टी वन दो पॉइंट का एस एल था। यहाँ पर अगर आपने बाय किया होगा तो फर्स्ट टारगेट तक गया, आपको बुक कर लेना है, ठीक है। फाइव नाइन्टी एट तक गया, नाइन्टी थ्री पे बाय किया, नाइन्टी एट पे बुक कर लिया और नाइन्टी वन का एस एल लगा हुआ था, ठीक है। अगर ले जाता दो पॉइंट ले जाता, अदरवाइज हमें छः सात पॉइंट दे गया, यानी वन रेशो थ्री दे गया, ठीक है। तो इस वे में अच्छा, यहाँ पर देखो ये बेरिश पैटर्न फॉर्म हुआ आपका। यहाँ पर बेरिश पैटर्न का मतलब क्या समझ में आ रहा है, अगर आप मेरी वीडियो देखते हैं तो क्या समझ में आ रहा है कि यार ये इस लेवल के बाद इस लेवल तक जाएगा। तो मार्केट ने क्या किया, ये बेरिश पैटर्न फॉलो किया। अब क्या होता है कि लोग बाग सोचते हैं कि ब्रेकआउट हो जाएगा, उसके बाद मैं एंट्री करूँगा, उसके बाद ये करूँगा, तो वहाँ पर प्रीमियम, अगर ऑप्शन में तो प्रीमियम एकदम स्पाइक हो जाता है। आपको स्पाइक होने से पहले एंटर करना है, ठीक है। आपने ये पैटर्न पकड़ा, आपको लगा बेरिश है, आपने यहाँ एंट्री करी और यहाँ का एसएल लगा दिया, ठीक है, इससे एक पॉइंट ऊपर एसएल लगा दिया। अब क्या है, या तो हिट कर ले भाई, या फिर हमारे ये लेवल तक लिया।
जैसे ही ये कैंडल बनेगी ना, ये जैसे ही क्रॉस होता है, तो अगर आप ऑप्शन में कर रहे हो तो प्रीमियम एकदम स्पाइक कर जाता है, सात का प्रीमियम दस ग्यारह हो जाता है। और जब हम दस ग्यारह के प्रीमियम पे एंट्री लेते हैं ना, तो थोड़ा सा देर भी अगर एक यानी एक मिनट भी वहाँ रुक गया ना, तो दस बारह का प्रीमियम ऑप्शन में दो तीन पॉइंट डिके हो जाता है, क्योंकि वो तो स्पाइक हुआ था, वो था ही आठ का, वो तो ब्रेक ब्रेक डाउन होने के बाद स्पाइक हुआ था, तो वहाँ रुकने के बाद वो वापस गल जाता है, फिर जैसे ही नीचे जाने लगेगा वापस बढ़ जाएगा। बट एज ए बिगिनर आप इतनी देर वो लॉस देख नहीं पाओगे, ठीक है। तो इसलिए क्या करना होता है कि जैसे ही पैटर्न बना, पैटर्न क्या बता रखा है मैंने कि यार ब्रेकआउट पे कोई पैटर्न नेगेटिव बने, एक कैंडल ग्रीन बने और उतनी ही उसी टाइप की कैंडल रेड बन जाए, मतलब बियरिशनेस यानी अपोजिट डायरेक्शन वापस स्टार्ट हो सकता है। और अपोजिट डायरेक्शन का टारगेट क्या होगा, जिस लेवल को ब्रेक करके आया था, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक का आपको टारगेट मिला होगा, उसके बाद तो कंसोलिडेशन हो रहा है, ठीक है। उसके बाद इसका भी ब्रेकडाउन दिया इस कैंडल ने, ठीक है। तो ब्रेकडाउन के बाद नेक्स्ट लेवल क्या था, यहाँ तक आना था, यहाँ तक आया, ठीक है। तो इसमें मैं आप प्लान कर सकते हो। अब नेक्स्ट लेवल क्या है, ठीक है, नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। नाइन फाइव नाइन्टी फोर के ऊपर हम बाय कर सकते हैं for the target of five ninety eight and six zero three, ये दो टारगेट हमारे होंगे। फाइव नाइन्टी के नीचे हम सेल कर सकते हैं for the target of five eighty six and five eighty two, ठीक है। अच्छा, एस एल क्या लेके चलेंगे, तो बाइंग के लिए हमारा S L five ninety one ही रहेगा, ठीक है, जो कल मैंने बताया था। बाइंग के लिए एस एल क्या रहेगा, फाइव नाइन्टी वन, यानी ये दो कैंडल देखो, ये दो कैंडल का लो, ठीक है। और अगर हम सेलिंग की बात करें तो सेलिंग का एस एल हमारा रहेगा फाइव नाइन्टी टू, ठीक है। दो पॉइंट का एस एल ही इधर की साइड देंगे, इससे ज़्यादा नहीं। तो एग्जैक्टली five ninety two point five लेना पड़ेगा हमें यहाँ सेलिंग के लिए, यहाँ ढाई पॉइंट का पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपको फर्स्ट कैंडल यहाँ मिलती है ऊपर जाने लगे तो आप ये एस एल लेके एंट्री के बारे में सोच सकते हैं। बाकी आपकी अपनी स्टडी या एजुकेशन पर्पज़ से है ना। सो ये हार्ड एस एल है, soft S L, I hope सबको क्लियर होंगे। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इन्फोसिस। देखो इसमें केवल लेवल की बात नहीं कर रहे हम, आ, ये भी सीख रहे हैं कि कहाँ एंट्री बनती है कब नहीं, है ना। हो सकता है एक दो महीने बाद आप ये सीख जाएं, आप आ, को मेरी वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं है, है ना। आप डायरेक्टली ये चीज़ें याद रखें और इसके बेसिस पे आगे अपनी ट्रेडिंग जर्नी स्टार्ट करें। तो अच्छी चीज़ यही है कि आप सीख गए, है ना। जो चीज़ें हैं, जो जो ज़रूरी चीज़ें हम, जब मैंने स्टार्ट किया था चार पाँच साल पहले, तो मुझे सिखाया क्या गया था, यानी जो हम देखते हैं ऑनलाइन कि ब्रेकआउट पे एंट्री कर लो। ब्रेकआउट पे जैसे एंट्री करते थे ना, तो यही ऑप्शन में प्रीमियम काफ़ी हायर साइड होता तो वो गल जाता था। ये सिखाया नहीं गया था, ये बताया नहीं था कि हाँ यार ये रुक जाएगा तो मार्केट, अब मार्केट कहीं नहीं गया बट वो प्रीमियम गल गया, फिर डर लगता है, है ना। तो चार पाँच साल पहले जो मैंने सीखा है, मैं चाह रहा हूँ कि आप उसका वो चीज़ें आपको पता हों, है ना, कि यार ये, ये सिचुएशन में क्या होगा, उस सिचुएशन में क्या होगा, ठीक है।
तो आ, हम बात कर रहे हैं इन्फोसिस की। इन्फोसिस ने क्या किया देखो, इन्फोसिस अगर हम बात करें यहाँ कहीं इसने क्लोजिंग दी थी एंड उसी के अराउंड ओपनिंग करी, यहाँ थोड़ा सा बुलिश सेटअप बना इसने, ये टारगेट की तो बात ही नहीं है। आ, ये लेवल जब ब्रेकआउट किया तो नेक्स्ट टारगेट ये था, ये अचीव हुआ। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा नेगेटिव पैटर्न बना, ठीक है। अब अगर आप छोटी सी रिस्क ले सकते हो तो यहाँ पे आप एस एल लगा के सेल कर सकते थे फॉर दिस टारगेट, तो जिसने किया होगा उसे मिला भी होगा। वापस उसी रेंज में आ गया। बेस्ट पार्ट क्या है, वापस उसी रेंज में आ गया। तो अब आपको क्या करना है, देखो इसमें स्लाइटली आप थोड़ा सा अगर बुलिश मूवमेंट मिले ना तो आप एंट्री कर सकते हो। बुलिश मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो lower high lower low structure बना रहा था, इसने इस स्ट्रक्चर का ब्रेकआउट किया और फिर नीचे आया। तो अब अगर ये जब तक इसके नीचे नहीं जाएगा तब तक ये न्यूट्रल है, ठीक है। अभी तक नेगेटिव था यहाँ तक, फिर अब क्या हुआ, न्यूट्रल हो गया। तो अब न्यूट्रल के बाद क्या होगा, पॉजिटिव हो सकता है, है ना, हो सकता है, मैं ये नहीं बोल रहा होगा, बट हाँ ये हाई अगर तोड़ता है तो पॉजिटिव हो जाएगा फॉर सर्टेन पॉइंट्स, यानी दो तीन परसेंट के, ठीक है। तो इस वे में आप सोच के चलना है ना। और अगर इसने नीचे वापस चला गया इसके नीचे, तो एक छोट एक प्रॉफिट बुकिंग भी आपको अच्छी खासी देख, देखने को मिलेगी, ठीक है। तो अभी वही रेंज है तेरह सौ इकतीस पॉइंट सिक्सटी के ऊपर one three three nine point three and then one three four five. अगर तेरह सौ तेईस अगर ये ब्रेक करता है तो तेरह सौ पंद्रह एंड तेरह सौ सात, ठीक है। तो ये आपको क्लियर रखना, ये आपके लेवल है। अच्छा, एस एल क्या लेके चलेंगे, तो एस एल आपको बनेगा तेरह सौ सत्ताईस एंड सेलिंग साइड, ठीक है। एंड बाइंग की बात करूं तो तेरह सौ छब्बीस। अच्छा बाइंग, हाँ इतना बहुत है, ठीक है। बाइंग के लिए छब्बीस और, और सेलिंग के लिए सत्ताईस, ठीक है। ये आपका हार्ड एस एल होगा और सॉफ्ट एस एल I hope सबको क्लियर ही है, तो थोड़ा ध्यान रखना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम, so that is our TataMotors. TataMotors ने क्या किया आज, TataMotors यहीं वहीं जहाँ ओपन हुआ था वहीं ओपन हुआ, उसके बाद इसने ब्रेकआउट किया, यहाँ क्लोजिंग दी, है ना, उसके बाद ये सीधा यहाँ तक गया, ठीक है। यहाँ पर शायद आप फर्स्ट टू कैंडल में होते हैं सिक्स सेवेंटी परसेंट नहीं एंट्री करते, बट यहाँ पर अगर आपने एंट्री नहीं करी तो फिर वीडियो देखने का भी फ़ायदा नहीं है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ देखो ब्रेकआउट और उसका फेलियर, फेलियर हो गया तो लास्ट लेवल तो टेस्ट होंगे और उसके साथ नेक्स्ट पिछले लेवल भी टेस्ट होंगे, ठीक है। ये कितना अच्छा सेम एग्जैक्टली सेम स्ट्रक्चर बना, तो ये लेवल तो टेस्ट होने थे और उसके बाद क्या था नेक्स्ट लेवल भी टेस्ट होने थे, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर तो मत छोड़ा करो, दिन में एक बार आपको मिल जाएगा और सात स्टॉक की स्टडी कर रहे हैं तो सात बार मिल जाएंगे, है ना। तो इस चीज़ को ध्यान रखो। अब ये स्ट्रक्चर बना यहाँ तो आपको मिलना ही था, है ना। उसके बाद देखो कितने अच्छा इसने टारगेट दिया, इसमें में आप प्लानिंग कर सकते हो। एंड अब क्या है, अभी भी उसी रेंज में, तो अगर कल सिक्स सिक्स ट्वेंटी फाइव को ब्रेक करता है तो six thirty two and six forty ये टारगेट रहेंगे। और अगर ये नीचे की साइड हम बात करें सिक्स हंड्रेड एंड एटीन को ब्रेक करता है तो six hundred and eleven and six zero five, six zero five के बाद थोड़ा सा बुलिशनेस दिखेगी आपको। सिक्स ज़ीरो फाइव नहीं, सिक्स पे ही आप देख लेंगे। सिक्स ज़ीरो फाइव पे मत बुक करना, सिक्स पे बुक कर लेना, हाँ, क्योंकि फाइव इसका लास्ट हाई था तो अच्छा खासा वहाँ पर मिल सकता है ना। और यहाँ से अगर बुलिशनेस आए तो आप इसी लेवल के बाद एंट्री करना, यहाँ मत करना। ये जो कंसोलिडेशन है इस जोन में मत करना एंट्री, हो सकता है काफ़ी मूवमेंट के बाद थोड़ी देर कंसोलिडेशन करें, बट अगर इसको ब्रेक किया तो ये इसको भी कर देगा, है ना। इसमें मिलेंगे ऊपर की साइड में, फिर दोनों टारगेट मिलेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना। So that's about Tata motor. अच्छा, इसमें एस एल क्या लेके चलना है, पच्चीस के ऊपर बेचना है, उन्नीस के नीचे आपको सेल करना है। तो आपका जो एस एल बनेगा, ये कैंडल के देखना, ये कैंडल का लो आपका एस एल बनेगा और ये जो कैंडल है रेड, इसका हाई आपका सेलिंग एस एल बनेगा, ठीक है। तो ये अराउंड कितना है, जो इसमें दिख नहीं रहा मुझे, आप देख लीजिएगा। ये चार पांच कैंडल का लो, ठीक है, ग्रीन वाले का नहीं, ग्रीन वाले का लो तो सिक्स सिक्स हंड्रेड नाइनटीन है, तो इनका लो और इस, ये जो थर्ड रेड कैंडल है इसका हाई, ये सेलिंग एसएल बनेगा, ठीक है। तो इसमें में आप प्लान कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात कर लें, so that is our Adani enterprises. Adani का कल सेबी ने रजिस्टर किया है फोर्टी पेजेस की चार्जशीट, कल कोर्ट में इसकी पेशी है। अब देखते हैं उसमें क्या रिजल्ट आता है, उसके हिसाब से इसमें मूवमेंट पॉसिबल है, कल आपको देखने को मिले, ठीक है, जो भी रिजल्ट होते हैं उसके, है ना। अभी सिनेरियो देखें तो ये लेवल काफ़ी दिनों से इंटैक्ट था, ठीक है। लेवल यहाँ अगर ये इसके बाद देखो डायरेक्टली इतना मूवमेंट देता है, चौबीस सौ अट्ठारह के बाद चौबीस सौ बावन तक तो चला ही गया एक ही कैंडल, इसी टाइप से देता है। और ये फेलियर हो गया तो वापस उस लेवल पे आ गया, है ना। अब अगर ये जैसे दस बजे ऐसा कांड हो जाए, है ना, दस बजे तक ऐसा कांड हो जाए तो फिर आप इस साइड आ जाना, जजमेंट के बाद होना चाहिए, जजमेंट के आधे घंटे बाद होना चाहिए। अगर आपको दिखे कोई भी लेवल टूटा और लेवल टूटने के बाद वापस रीअचीव हो गया तो नेक्स्ट लेवल के लिए प्रिपेयर हो जाना, ठीक है। इस वे में आप सोच सकते हो। अभी जैसे ये लेवल टूटा था नीचे सुबह फर्स्ट टू थ्री कैंडल में, उसके बाद यहाँ एक वही उसी टाइप का सिनेरियो बना, red candle and green candle, और उसके बाद आपको पता है कि क्या होना है, यहाँ तक जाना था, ठीक है। तो इस टाइप के कैंडल्स, इस टाइप के ब्रेकडाउन यानी फेलियर ऑफ ब्रेकडाउन आइडेंटिफाई करने लग जाओगे तो फिर आपको ट्रेडिंग के मजे आएँगे, ब्रेकआउट ट्रेड करना छोड़ दोगे, ठीक है, ब्रेकआउट को ट्रेड करना छोड़ दोगे अगर ये फेलियर वाला आप आइडेंटिफाई करने लग जाओगे, ठीक है। क्योंकि इसमें क्या होता है, प्रीमियम स्पाइक नहीं होता, प्रीमियम कम होता है और आपकी, आपको जो प्रॉफिट है वो काफ़ी ज़्यादा मिलता है, ठीक है। तो इस वे में सोचना। लेवल अभी वही इंटैक्ट है, two four one eight and two three seven zero. अगर ऊपर की साइड गया तो ये सारे लेवल टूट जाएँगे, है ना। क्यों? क्योंकि कल जजमेंट आएगा, पॉजिटिव आया तो थोड़ा सेलिब्रेशन टाइप में बाइंग हो जाती है, नेगेटिव आया तो ये लेवल सब टूट जाएँगे, ठीक है। ठीक, इस चीज़ का ध्यान रखना। और अगर जो, जो कंडीशन है उसी कंडीशन के बेस पे सेम रहा तो फिर ये आपको फंसा सकता है, है ना। बट ऐसा सच होगा नहीं, आज नहीं टूटेंगे यानी कल नहीं टूटेंगे तो दो तीन दिन बाद टूटेंगे, ठीक है। क्योंकि उसके, उस पर डिपेंड करके आगे इन्वेस्टर इन्वेस्ट करते हैं ना। आई होप यहाँ तक क्लियर है। अगर क्लियर हो तो please like share subscribe, like भी करना है और कमेंट भी करना है, है ना। और अगर ये करना ही है, है ना, जो कंटिन्यूसली देख रहे हैं एटलीस्ट वो तो करना, ठीक है। Okay, thank you.